Today we are going to learn about the rationalization or we call it in Hindi is parimeyaikaran trick. See note पहले ही लिखा है मैंने कि ट्रिक तभी अप्लाई होगी जब जो भी आपको गिवन नंबर होंगे उनका डिफरेंस क्या होगा, टू होगा और न्यूमरेटर में जो साइन होगा वो आप माइनस या सब्ट्रैक्शन जो भी बोलते हैं वो माइनस का साइन होगा, तभी ये ट्रिक अप्लाई होगी। और जो भी आपकी फ्रैक्शनल टर्म होगी उसका न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर क्या होना चाहिए, सेम होने चाहिए दोनों डिजिट। जैसे यहाँ अंडर रूट एट और अंडर रूट सिक्स है, नीचे भी सेम नंबर है। अब रूल देखते हैं। सबसे पहले हमें क्या करना है, हमें जो भी नंबर गिवन होंगे उनका बिटवीन नंबर लेना है। सपोज हमारे पास अंडर रूट एट और अंडर रूट सिक्स है तो इन दोनों के बीच में क्या नंबर आता है, सेवन, तो हमें वो लिखना है। Now follow the numerator sign, जो भी न्यूमरेटर में साइन है, जो माइनस है वो ही आपने फॉलो करना है। And multiply both the digits, और दोनों डिजिट्स को मल्टीप्लाई करके आंसर लिख देना है। अब देखिए कैसे, हमें पता है न्यूमरेटर क्या है, under root eight and minus under root six. तो हमें सबसे पहले देखना है ट्रिक अप्लाई हो रही है या नहीं हो रही। दोनों हमने देखा कि ये सेम है, both the numerator and denominator are same. चलो एक तो रूल पास हो गया। दूसरा हमने देखा कि अंडर रूट एट और अंडर रूट सिक्स का जो डिफरेंस है वो टू है, जो कि फर्स्ट रूल कह रहा था वो भी है। अभी क्या है, उसके बाद उसने बोला कि जो थर्ड चीज़ देखनी है न्यूमरेटर में आपके क्या होना चाहिए, माइनस साइन, वो भी है। Now we can apply trick. अब हम देखते हैं हमारा नंबर क्या था, फ्रैक्शन टर्म क्या थी, under root under root eight minus under root six, इन दोनों के बीच में क्या नंबर आता है, सेवन, आपने एज it is लिख दिया। न्यूमरेटर का साइन फॉलो करिए, क्या साइन है, माइनस का, हमने माइनस का साइन लगा दिया। फिर इन दोनों डिजिट्स को मल्टीप्लाई करें और रूट में ही आपने लिखना है, तो एट सिक्स ज़ा फोर्टी एट और आपने रूट उसके ऊपर लगा दिया, this is your answer. अगर आप वैसे करते तो आप पहले क्या करते हैं, डिनोमिनेटर को पहले रैशनलाइज करते, मतलब दोनों ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करते हैं साइन बदल के, फिर इसमें कुछ कुछ आइडेंटिटीज लगती है और तब जाके ये कहीं सॉल्व होता। हमने डायरेक्ट ही कर दिया। अब सेकंड देखते हैं, under root seven minus under root five divided by under root seven plus under root five. देखिए फिर से जो है डिफरेंस टू है, डिनोमिनेटर न्यूमरेटर सेम है। अब हम ट्रिक अप्लाई करते हैं। इन दोनों के बीच का नंबर क्या है, सेवन और फाइव में सिक्स है, हमने लिख दिया। न्यूमरेटर का साइन क्या है, माइनस, वो हमने लिख दिया। सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, हमने अंडर रूट में वो आंसर लिख दिया, this is your answer. Next आप देखिए under root five minus under root three divided by under root five plus under root three, फिर से दोनों के बीच का नंबर क्या है, फोर, हमने लिख दिया। न्यूमरेटर का साइन क्या है, माइनस, हमने लगा दिया। फाइव थ्री ज़ा fifteen, this is your answer. अगर आप नॉर्मली करते तो इसको करने में आपका टाइम भी जाता है और गलती होने के भी चांसेस रहते हैं, बट इस ट्रिक से हमने क्या कर दिया, कुछ सेकंड्स में ही हमने अपना आंसर निकाल दिया। This can be help you in your competitiveexams too. So वापस एक बार देख लेते हैं क्या करा हमने। पहले इन दोनों जो भी हमारे नंबर होंगे उनके बीच का नंबर लिखना है, फिर न्यूमरेटर का साइन लिखना है, फिर दोनों डिजिट्स को मल्टीप्लाई करके रूट में लिखना है। This will be your answer. पर ट्रिक तभी अप्लाई होगी जब दोनों डिजिट्स का डिफरेंस क्या हो, टू हो, और उसके साथ में जो भी हमारा न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर है वो सेम हो। Thank you.